हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हो आप लोग? आई होप सभी बच्चे काफी अच्छे होंगे। अगर एंजॉय कर रहे होंगे आप लोग इस One Shot की सीरीज को। Motion in a straight line हो गया, मोशन इन अ प्लेन हो गया, अब हम laws Of Motion कर रहे होंगे, राइट गाइस? तो यार laws Of Motion का चैप्टर शुरू कर रहे हैं। आपको पता है कि लास्ट टाइम आपकी क्विक रिवीजन हो रही है। चलिए मेरे साथ बातचीत कर लीजिए थोड़ी सी। So guys, my name is Vinod Kumar Bahl और मैं आप लोगों का Vinod Kumar सर आप लोगों के Unacademy Physics On Your Tips पर एक बार फिर से स्वागत करता हूं। अगर आप में से किसी भी बच्चे ने अभी तक Session को लाइक नहीं किया, लेक्चर को लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो आप इंतजार किस बात का कर रहे हैं? अगर आप इतना फायदा मिलता है इस चैनल से तो आपको लाइक तो जरूर कर देना चाहिए। Guys, my name is Vinod Kumar Bahl, I am your physics educator, CEO at AVJMS Educare Private Limited, running school project in Dwarka International School and yes बच्चा पार्टी, को फाउंडर एट एलन रोहतक, राइट? तो ये कुछ कुछ क्रेडेंशियल्स है, यानी कि दो दो स्टार्टअप्स चल रहे हैं हमारे, एक एवीजेएमएस, एक एलन रोहतक, और दोनों के अंदर आपके विनोद सर जो है को फाउंडर है। तो इसका मतलब आप भी अपनी छोटी सी एज में काफी कुछ फोड़ सकते हैं, बस एक जज्बा, एक जुनून होना चाहिए। What's new with Unacademy? Raise hand feature. अब आप, अब आप जो है बच्चा पार्टी अपना हैंड रेज कर सकते हैं, अपने एडुकेटर से डाउट पूछ सकते हैं लाइव क्लास में। अगर आप क्लास के बाद कभी सॉल्व कर रहे हो और तब आपका डाउट आता है तो आप, आप यहां पर आस्क अ डाउट फीचर कर सकते हैं। इस, इस फीचर में भी आप लोग बहुत अच्छे से, आप लोग जो ये जो आस्क अ डाउट फीचर है, यहां पर भी अगर आप देखेंगे तो आप लोगों को अनलिमिटेड डाउट्स देखने को मिलता है। अगर आप नए बच्चे हैं और पहली बार Unacademy के ऐप को डाउनलोड करके ये सब पूछ रहे हैं तो आप कोड यूज करिए VKARMY और आपको एक्सेस मिल जाएगा। अगर आपने अभी तक कोचिंग स्टार्ट नहीं करी है और ऑनलाइन में इंडिया के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का आपको मौका चाहिए या फिर अभी तक मौका नहीं मिलना है और अब आपको वो मौका चाहिए, तो आप, आप जो है Unacademy का ये ऐप डाउनलोड करके और Unacademy प्लस Subscription ले सकते हैं। यहां से आपको, यहां से आपको मेरी बहुत सारी क्लासेस एक्सेस करने को मिलेगी। यहां पर अगर आप देखोगे बच्चों, देखिए फ्री ऑफ कॉस्ट क्लासेस होती है, लेकिन एक वेल ऑर्गेनाइज्ड वे में जो क्लासेस होती है वो पेड क्लासेस होती है, जिसको Unacademy प्लस कहते हैं। और अगर आप यहां पर एक कोड VKARMY यूज कर ले तो आपको सीधा सीधा 10% का ऑफ मिल जाएगा। सभी सब्जेक्ट्स के लिए फीस उतनी ज्यादा नहीं है, बहुत कम फीस है। इसके बाद बातचीत आती है Unacademy आइकॉनिक Subscription, जहां पर मिलता है आपको मेंटोरशिप वन ऑन वन। तो आप यहां पर भी कोड यूज कर सकते हैं VKARMY, राइट बच्चा party? Use code VKARMY so that you will get 10% off.
हर संडे को Unacademy कॉम्बैट होता है। अगर आप कॉम्बैट देते हैं तो आपका जो ऑफ है वो 10% से 15% हो सकता है। आपको यहां पर भी कोड VKARMY यूज करना रहता है, यहां पर भी आप VKARMY कोड यूज करेंगे। और फिर हर, अगर ट्वेल्थ में कोई फ्रेंड है या आप भी ट्वेल्थ वाले बच्चे देख रहे हैं तो Unacademy इमर्ज यानी कि सैटरडे संडे मंडे ट्यूसडे ये मॉक टेस्ट होते हैं। Use code VKARMY here also and you will get 10% off. I hope बच्चा पार्टी यहां तक हम पहुंच चुके हैं। आइए चलते हैं, आइए चलते हैं अपना Laws Of Motion की स्टार्टिंग की तरफ। भैया चैप्टर 3 4 हो चुका है, अब हम Laws Of Motion कर रहे होंगे, अब हम Laws Of Motion कर रहे होंगे। गॉट इट गाइस, मेरी बात समझ में आ रही है? अब हम Laws Of Motion कर रहे होंगे। बच्चों Laws Of Motion का क्या मतलब है, यहां पर इसमें क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले वो बेसिक बातें जो थोड़ी बहुत है, क्योंकि ये देखिए One Shot क्विक रिवीजन है बच्चे, तो यहाँ डिटेल्ड अगर आपको वीडियो चाहिए तो इसी चैनल पर प्लेलिस्ट बने हुए हैं और डिटेल्ड वीडियो सभी चैप्टर्स की पड़ी हुई है। तो Laws Of Motion में सबसे पहले मैं आपको इनर्शिया का कॉन्सेप्ट समझाने वाला हूं, फिर न्यूटन के लॉज बताने वाला हूं, उसके बाद मोशन ऑफ कनेक्टेड बॉडीज बताने वाला हूं, उसके बाद फ्रिक्शन बताने वाला हूं, उसके बाद motion of a body on a levelled road, banked road, ये सब कॉन्सेप्ट बताने वाला हूं और ये चैप्टर को फिनिश करने वाले हैं। एक कॉन्सेप्ट आता है वर्टिकल सर्कल वाला, वो हम चैप्टर 6 यानी कि वर्क एनर्जी पावर में कर रहे होंगे। I hope this is very very clear to you all, right बच्चा पार्टी? तो आइए जरा सबसे पहले पहले इनर्शिया के कॉन्सेप्ट को जानते हैं बच्चे। जैसा कि आपको पता है हमारे पास गैलीलियो भैया है और गैलीलियो भाई साहब जो है वो आए थे और उन्होंने एक चीज देखी। उन्होंने क्या देखा कि यार जब तक बॉडी रेस्ट पर है तब तक बॉडी रेस्ट पर रहती है, जब तक बॉडी चल रही है तब तक बॉडी चल रही है, जब तक उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगे। मतलब उन्होंने इस चीज को नोटिस किया। इससे पहले तो खैर एरिस्टोटल आए थे और एरिस्टोटल ने कुछ, कुछ फॉल्स, फॉल्स बातें कही थी हमारे फिजिक्स में, उसको बोलते हैं एरिस्टोटल फैलेसी। उन्होंने कहा था कि सर किसी भी बॉडी को चलाने के लिए एक फोर्स की रिक्वायरमेंट है। अगर बॉडी, बॉडी रुकी हुई है तो फोर्स की जरूरत नहीं है, पर अगर बॉडी को चलाना है या बॉडी चल रही है तो एक फोर्स की रिक्वायरमेंट है। हमने कहा भैया बात सही है आपकी, उस समय कोई था नहीं, बट फिर गैलीलियो ने ये दलीलें करी कि भैया आप हमेशा के लिए सही नहीं है, हम आपको समझाते हैं कैसे। देखिए तो गैलीलियो ने इनर्शिया का कॉन्सेप्ट दिया। पहले इनर्शिया क्या है बच्चे? Inertia is the measure of mass, inertia is the measure of mass. असल में, असल में इनर्शिया एक प्रॉपर्टी है बेटा, बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? इनर्शिया एक प्रॉपर्टी है। किस चीज की प्रॉपर्टी है? बॉडी की इंटरनल प्रॉपर्टी है जो बेसिकली चेंज को अपोज करती है। अगर आपकी बॉडी रेस्ट पर है तो वो रेस्ट पर ही रहना चाहती है, अगर आपकी बॉडी मोशन में है तो वो मोशन में ही रहना चाहती है, अगर आपकी बॉडी स्ट्रेट लाइन में चल रही है, जिस डायरेक्शन में चल रही है उसी डायरेक्शन में चलना चाहती है, जब तक आप उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाते।
और ये जो टेंडेंसी है ना चेंज अपोज अपोज को चेंज करने की, मतलब चेंज को अपोज करने की, ये डिपेंड करेगा मास के ऊपर। The greater is the mass, the greater is the tendency, the greater is the inertia. So basically inertia is the measure of mass, और वी कैन राइट दैट, थोड़ा सा शुरुआत में थियरी पोर्शन है, पढ़ना पड़ेगा। Greater is the mass, greater is the inertia, right बच्चा party? Greater is the mass, greater is the inertia, और we can say greater is the mass, greater is the inertia. I hope this is also very very clear to you all. जितना ज्यादा मास उतना ही ज्यादा इनर्शिया। ये अपना एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जो हमें करना था और जो हम यहां पर कर चुके हैं, राइट गाइस? ठीक है ना? Greater is the mass, greater is the inertia. अब मेरी बात समझना बच्चों, आपने इनर्शिया का कॉन्सेप्ट कर लिया। अब इनर्शिया की बात यहां पर गैलीलियो ने ही दिया, एक तो इनर्शिया ऑफ रेस्ट दिया उसने। इनर्शिया ऑफ रेस्ट का मतलब है कि बॉडी अगर रेस्ट में है तो वो रेस्ट में ही रहना चाहती है जब तक आप उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगाए। उसके बाद आपके पास बातचीत आती है इनर्शिया ऑफ मोशन की। इनर्शिया ऑफ मोशन हमसे कह रहा है कि सर बॉडी जब तक मोशन में है तब तक वो मोशन में ही रहना चाहती, जब तक उसके ऊपर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगाए। और इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन, तो भैया इनर्शिया ऑफ रेस्ट दिया इन्होंने, इनर्शिया ऑफ मोशन दिया इन्होंने और इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन दिया इन्होंने। ये कॉन्सेप्ट्स को बहुत अच्छे से जानने के लिए, या फिर अगर आपको डिटेल में जानना है, वैसे तो ये नाइन्थ में भी कर चुके हैं, तो आप मेरी डिटेल वीडियोस को भी एक्सप्लोर कर सकते हो नीचे से, राइट। सो यार ये आपका Laws Of Motion वाली कहानी हो गई, बात समझ, मतलब इनर्शिया वाला कॉन्सेप्ट हो गया। अब इनर्शिया वाले कॉन्सेप्ट को देखते हुए न्यूटन भैया सामने आए और न्यूटन ने कहा यार ये कॉन्सेप्ट बड़ा बढ़िया है। अब गैलीलियो भाई साहब ऑलरेडी ऊपर मतलब जा चुके थे, बहुत कुछ इन्होंने नहीं दिया था, बट जब न्यूटन आए तो न्यूटन ने अपने ही लॉज बना दिए। तो सबसे पहले पहले Newton's first law of motion, Newton ने बेसिकली न्यूटन ने बेसिकली मोशन के तीन लॉज दिए। न्यूटन ने मोशन के तीन लॉज दिए और उसमें से पहला जो लॉ था उसको उन्होंने कहा कि यार this law is also known as law of inertia या गैलीलियोज लॉ ऑफ इनर्शिया। इसको अपन लोग गैलीलियोज लॉ ऑफ इनर्शिया भी बोलते हैं, इसको हम लोग गैलीलियोज लॉ ऑफ इनर्शिया भी बोलते हैं। मतलब क्या है इस बात का बच्चे, इस बात का कुछ इस तरीके से मतलब निकाल दिया इन्होंने कि यार अगर आप देख पा रहे हैं, अगर बॉडी स्ट्रेट लाइन में है तो स्ट्रेट लाइन में चलेगी, बॉडी रेस्ट पर है तो रेस्ट में रहेगी, बॉडी मोशन में है तो मोशन में ही रहेगी जब तक आप उसके ऊपर एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाते। भैया इन्होंने तीनों चीजों को कंपाइल कर दिया, यानी inertia of rest, inertia of motion और इनर्शिया ऑफ डायरेक्शन को, और फिर कह दिया अरे यार कोई हमारे ऊपर शक ना करे, तो इन्होंने कहा यार this law is also also known as Galileo's law of inertia, सारी चीजें सेम है। पर न्यूटन भैया रुकने वाले थे नहीं, इन्होंने जो है एक और लॉ निकाल दिया यहां पर, विच इज सेकेंड लॉ। लेकिन गैलीलियो का जवाब एरिस्टोटल को कैसे मिल रहा था, वो कुछ इस तरीके से बच्चे कि अगर आप अगर आपकी बॉडी है वी वेलोसिटी से चल रही है और ये वी वेलोसिटी कांस्टेंट है।
तो आप गैलीलियो, तो आपका एरिस्टोटल ने कहा कोई भी बॉडी अगर चलेगी ना तो फोर्स की जरूरत है ही है। बट यहां पर जब ये कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रही है ना बेटा, तो कोई एक्सटर्नल फोर्स लग नहीं रहा, तभी तो कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रही है। कोई एक्सटर्नल फोर्स लगाओगे ना तो ये कांस्टेंट वेलोसिटी से नहीं चलेगी। बात समझ में आ गई? कोई भी एक्सटर्नल फोर्स लगाओगे तो ये कांस्टेंट वेलोसिटी से नहीं चलने वाली है। यही कॉन्सेप्ट था, एक चीज जो हमें जानना था। खैर आइए फर्स्ट लॉ के में कोई इतना कुछ खासियत वाली बात नहीं है, सेकंड लॉ की तरफ चलते हैं। तो इन्होंने अपना सेकंड लॉ दिया, और सेकंड लॉ से पहले एक दो शब्दों का मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, आपको जानना चाहिए। उसको बोलते हैं मोमेंटम। क्या बोलते हैं बच्चों? मोमेंटम। सर मोमेंटम क्या होता है? तो बेटा मोमेंटम का मतलब होता है motion contained in a body. Momentum का मतलब होता है motion contained in a body. यानी कि बच्चे आपका तो कुछ मास होगा, बिल्कुल सही बात है, आपका कुछ तो मास होगा, जी बिल्कुल सर कुछ मास होगा, कुछ मास के बाद आपकी कुछ वेलोसिटी भी होगी, हाँ सर बिल्कुल होएगी। तो अगर कुछ मास है और कुछ वेलोसिटी है तो आपने बॉडी को चलाया तो उसके अंदर कुछ मोशन होगा which is momentum, which is equals to mass into velocity, which is equals to mass into velocity. I hope this is very very clear to you all. तो ये मोमेंटम है। तो न्यूटन का सेकेंड लॉ कहता है कि सर अभी तक तो आप फोर्स लगा नहीं रहे थे, बट अगर अभी आप एक एक्सटर्नल फोर्स लगाओगे ना भैया जी, मान लेते हैं इनिशियल वेलोसिटी u था इसका, कुछ समय बाद भैया इस एक्सटर्नल फोर्स के इन्फ्लुएंस में, इस एक्सटर्नल फोर्स के अंडर फाइनल वेलोसिटी v बन जाएगी। यहां पर इनिशियल वेलोसिटी u था, फाइनल वेलोसिटी v बन जाएगी बच्चे। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका सिंपल सा एक ही पर्पस, एक ही मतलब होता है बेटा कि यहां पर न्यूटन का सेकेंड लॉ कहता है कि sir this law states that, this law states that force acting on a body is directly proportional to rate of change of momentum dp by dt। यानी कि कितने समय में कितना मोमेंटम चेंज कर पा रहा है ये डिपेंड करेगा फोर्स के ऊपर। जितना ज्यादा फोर्स उतना ही ज्यादा वो बॉडी का मोमेंटम चेंज कर पा रहा होगा। तो इसका मतलब भैया force is directly proportional. DP का मतलब क्या हो गया एक हिसाब से P2 minus P1, और dt का मतलब भैया इनिशियल समय को जीरो ले लो, तो ऐसा कर लो आप। तो ये भी कह सकते हो कि सर P2 मतलब MV माइनस P1 मतलब MU बटा T, आया ना। और अगर आप यहां से और देखोगे तो force is directly proportional to m common ले लो v minus u by t। और अगर आप फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन से देखोगे तो v माइनस यू बराबर ए टी है, तो v minus u by t बराबर a हो जाएगा। तो आप कह दोगे sir F is directly proportional to ma। अब F बराबर के एम ए है, बट K कैलकुलेशन से वन होता है, तो F is equals to ma। तो बहुत सारे लोग तो ना ये कह देते हैं कि न्यूटन का सेकंड लॉ जो है that is equals to F is equals to m, but ये सच्चाई नहीं है। F is equals to ma Newton का सेकंड लॉ नहीं है। F is equals to ma is just an application of Newton second law. F is equals to ma is just an application of Newton का सेकंड लॉ।
न्यूटन का सेकेंड लॉ हाँ ये बता रहा है कि जब आप फोर्स लगा रहे हैं तो मोमेंटम में चेंज आ रहा है। जब भी आप फोर्स लगा रहे हैं तो मोमेंटम में चेंज आ रहा है। अब बात यह है कि भैया मोमेंटम में अगर चेंज आ रहा है तो इसका क्या पर्पज है? इसका मतलब यह है बेटा कि अगर मैं किसी बॉडी के ऊपर फोर्स लगाऊंगा तो वो बॉडी एक्सेलरेट हो जाएगी, क्योंकि F is equals to ma। इसका मतलब acceleration of a body is also depending upon the external force acting on that body. अब भैया देखिए, अगर आपकी बॉडी है, आपने इधर से 10 न्यूटन का फोर्स लगाया, इधर से भी 10 न्यूटन का फोर्स लगाया, तो एफ नेट जीरो हो गया, तो एक्सेलरेशन भी जीरो होगा। कहां से? According to the application of Newton second law of motion. Newton के सेकंड लॉ ऑफ मोशन के एप्लीकेशन के अनुसार आप यहां पर गलत ठहराए जाएंगे। मेरी बात समझ में आ रही है? I hope this is very very clear to you. ये था न्यूटन का सेकंड लॉ ऑफ मोशन, ठीक है ना। अब बात आएगी Newton third law of motion की। अब बात आएगी न्यूटन के थर्ड लॉ ऑफ मोशन की। और थर्ड लॉ कहता है भैया कि sir equal every action has an equal and opposite reaction. Every action, every action has an equal and opposite reaction. Every action has an equal and opposite reaction बेटा। Every action has an equal and opposite reaction. मेरी बात समझ में आ रही है? हर एक एक्शन का एक इक्वल और ऑपोजिट रिएक्शन है बच्चे। हर एक एक्शन का एक इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन है। मतलब अगर आप एक बॉडी के ऊपर कुछ फोर्स लगाएंगे, मतलब एक बॉडी अगर दूसरी बॉडी के ऊपर फोर्स लगाती, जैसे मान लो ये बॉडी इसको अपनी तरफ खींचती है, ये टू बॉडी है, ये वन है, तो आप कह दोगे sir force on two due to one, तो टू वाली भी उतनी ही फोर्स के साथ इसको आगे खींचेगी, force on one due to two. और यहां से हमें पता चलता है कि भैया फोर्सेस का मैग्नीट्यूड तो बराबर रहता है, मतलब इक्वल एंड ऑपोजिट फोर्सेस का मतलब है कि मैग्नीट्यूड तो बराबर रहता है, बस डायरेक्शन ऑपोजिट रहती है। So you can say F one two बराबर minus F two one. So you can say F one two बराबर माइनस एफ टू वन, यानी every action has an equal and opposite reaction. I hope this is very very clear to you all. I hope ये बात आप सभी बच्चों को समझ में आ रही है और सभी बच्चों के दिमाग में भी जा रही होगी। राइट गाइस, यहां तक का कॉन्सेप्ट क्लियर है आप लोगों को? बिल्कुल सही बात। आइए चलते हैं अगले कॉन्सेप्ट की तरफ बच्चा पार्टी। जैसे ही हमने न्यूटन के लॉस पढ़ लिए, तो न्यूटन के लॉस पढ़ने के बाद एक नया कॉन्सेप्ट विच इज इंपल्स, और इंपल्स को पढ़ने के बाद हम types of forces and then connected motion पढ़ लेंगे। अब इंपल्स की बात आएगी बच्चे। इंपल्स क्या होता है? तो इंपल्स होता है बेटा कि force acting on a body for a very short period of time. कहने का मतलब यह है कि एक बॉडी है, उसके ऊपर फोर्स लग रहा है, लेकिन वो फोर्स बहुत ही ज्यादा छोटे समय के लिए जब लगेगा ना तो बहुत ही भारी फोर्स लगता है। जैसे कि, जैसे कि एक, एक मतलब सचिन तेंदुलकर खड़ा है, ठीक है ना, अब एक बॉलर ने बॉल फेंक दी तो वो बॉल जो है ना वो बैट पे बहुत कम समय के लिए हिट होती है, लेकिन यार उस बॉल के ऊपर इतना ज्यादा फोर्स लगता है कि वो यार 100 मीटर की बाउंड्री को पार कर जाता है। तो इंपल्स इज दैट ओनली, इसको जे से डिनोट करते हैं, ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, यानी force acting on a body, force acting on a body for a very short period of time, force acting on a body for a very short period of time. बात समझ में आ रही? Force acting on a body for a very short period of time, एक बहुत छोटे समय के लिए बॉडी के ऊपर जो फोर्स लग रहा है that is known as impulse, that is known as impulse. यानी कि इंपल्स बराबर बेटा, इंपल्स बराबर force into very short period of time. इसका जो यूनिट भी होगा that will be also newton second, newton second, क्योंकि भैया force for a very short period of time. मेरी बात समझ में आ गई? साथ ही साथ में अगर फोर्स वेरिएबल है, ये तो कांस्टेंट वाली बात के, ये तो कांस्टेंट फोर्स की बात थी, जरूरी नहीं है कांस्टेंट फोर्स बड़ा रेयर देखने को मिलता है। तो अगर फोर्स वेरिएबल है, मतलब जगह जगह पर अलग अलग जगह पर अलग अलग फोर्सेस लग रहे हैं, तो अगर फोर्स वेरिएबल है बच्चे तो आप क्या कहोगे? कुछ नहीं कहोगे आप लोग, आप कहोगे सर ये एफ है, ये टी है, तो इस एफ टी का जो एरिया होगा, area of F T curve, curve is impulse. और वैसे भी आपको पता है, वैसे भी आपको पता है कि एरिया तो इंपल्स है, बट एरिया को ही इंटीग्रेशन बोलते हैं, तो इंपल्स को आप एफ डी टी का इंटीग्रेशन भी बोल सकते हो। सर इसको पूरा डिटेल में जानना चाहते हो तो यार ये पूरा डिटेल्ड का वीडियो भी मेरा इंपल्स के ऊपर भी एक छोटा सा वीडियो बना हुआ है, you guys can go and check out that video as well. ये इंपल्स की कहानी हो गई। अगर आप इसका यूनिट देखोगे तो न्यूटन सेकंड हो गया, अदरवाइज आप ऐसा भी लिख सकते हो केजी मीटर पर सेकंड हो जाएगा, पर सेकंड स्क्वायर इंटू सेकंड तो पर सेकंड, तो केजी मीटर पर सेकंड हो जाएगा। मेरी बात समझ में आ रही है? ये है आपका इंपल्स का कॉन्सेप्ट जो आप लोगों को बहुत अच्छे से करना चाहिए, जो आप लोगों को मिस नहीं करना चाहिए। Is it clear guys? Impulse की कहानी है, हो गई हमारी। आइए चलते हैं आगे, आइए चलते हैं आगे। जैसे ही आप इंपल्स पढ़ते हैं तो अब मैं आप लोग को थोड़ा सा टाइप्स ऑफ फोर्सेस के बारे में समझा दूं। अब मैं आप लोग को थोड़ा सा टाइप्स ऑफ फोर्सेस के बारे में समझा दूं। सर टाइप्स ऑफ फोर्सेस का क्या मतलब है? देखिए एक बॉडी है और एक ये सरफेस है, एक बॉडी और एक ये सरफेस है। अब बेसिकली क्या होगा, यहां पर ना कॉन्टैक्ट फोर्सेस की बात हो गई, यहां पर कॉन्टैक्ट फोर्सेस की बात हो गई। मान लेते हैं ये एक बॉडी है, नीचे की तरफ को एमजी फोर्स लग रहा है, ऊपर की तरफ को नॉर्मल रिएक्शन लग रहा है। नीचे की तरफ को एमजी फोर्स लग रहा है और ऊपर की तरफ को नॉर्मल रिएक्शन लग रहा है। मेरी बात समझ में आ रही है? नीचे एमजी ऊपर आर।
नीचे mg ऊपर R। Is it clear guys? तो ये every action has an equal and opposite reaction वाली कहानी हो गई कि भैया आप नीचे वेट लगा रहे हो तो आपके ऊपर कोई नॉर्मल मतलब एक फोर्स लगेगा। This is known as normal reaction. इसको कभी कभार हम एन से भी डिनोट करते हैं, बट मैं ऑलमोस्ट आर से करता हूं तो इसलिए आप आर ले लीजिएगा। नीचे mg ऊपर आर, नॉर्मल रिएक्शन, ठीक है ना। कॉन्टैक्ट में होना जरूरी है इसके लिए। एक होता है स्ट्रिंग फोर्स यानी टेंशन, यानी force in string, force in string, ठीक है ना, इसको बोलते हैं टेंशन। इसको क्या बोलते हैं? टेंशन। ये भी एक फोर्स है। जैसे एक रस्सी से आपने एक कोई भी ब्लॉक लटका दिया तो ब्लॉक का वेट अब नीचे mg है, तो कहीं ना कहीं रस्सी में कुछ एक खिंचाव आएगा, इसको बोलते हैं टेंशन। और टेंशन होता है बच्चे एक पुलिंग फोर्स। टेंशन क्या होता है? Tension is a pulling force बेटा। What is this tension? Tension is a pulling force. तो सर टेंशन एक पुलिंग फोर्स है बेटा, हमेशा इसकी डायरेक्शन में कंफ्यूजन नहीं आनी है। तो tension all, tension is always, tension is always away from object, tension is always away from object. Tension हमेशा, टेंशन हमेशा बेटा ऑब्जेक्ट से दूर लगता है। समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है ना। Tension is always away from object, ठीक है ना। टेंशन हमेशा ऑब्जेक्ट से दूर लगता है। ये टेंशन की कहानी हो गई आपकी। फिलहाल तो यही आपको दो फोर्सेस जानने की जरूरत थी, क्योंकि अभी हमें, अ, motion in a connected body, मतलब कनेक्टेड बॉडीज का मोशन पढ़ना है, ठीक है ना, मोशन ऑफ कनेक्टेड बॉडीज। आइए चलते हैं, आइए चलते हैं। तो motion of connected bodies, motion of connected bodies, इसमें तीन केसेस करेंगे, एक हॉरिजॉन्टल नॉर्मली रस्सी से बंधे हुए है, एक पुली प्रॉब्लम और एक लिफ्ट केसेस। उसके बाद अपना एक फ्रिक्शन से पहले पहले वाला कॉन्सेप्ट खत्म हो जाएगा। Guys motion of connected bodies की अगर हम बात कर रहे हैं तो यहां पर जो स्ट्रिंग है ना बेटा, इसको आइडियल माना जाता है। जिस रस्सी से बॉडीज लटकी हुई है इसको आइडियल माना जाता है। आइडियल का मतलब मासलेस है, मासलेस है, फ्रिक्शनलेस है बेटा। आइडियल का मतलब मासलेस है और फ्रिक्शनलेस है। I hope this is very very clear to you all, ठीक है ना। मास नहीं है, फ्रिक्शन नहीं है, ठीक है ना, बहुत थिन है, पतली रस्सी होती है, ठीक है ना, ऐसा करके आप ध्यान से देखिएगा भैया। सर अगर ये सब हुआ तो, तो फिर रोटेशनल में पढ़ेंगे कि कैसे आपकी रस्सी घूमती भी है। तो ये स्ट्रिंग आइडियल है, तो हमने क्या किया, बॉडीज को ऐसे लगा दिया, कैसे करके, कुछ इस प्रकार से। एक बॉडी है, फिर हमने रस्सी से दूसरी बॉडी भी लगा दी, फिर तीसरी बॉडी भी लगा दी, ठीक है ना, फिर ऐसे रस्सी से चौथी बॉडी भी लगा दी, फिर ऐसे रस्सी से चौथी बॉडी भी लगा दी, और ऐसे आप टोटल कुछ एफ फोर्स लगा रहे हैं। अच्छा पार्टी मेरी बात सुनिएगा, ये एम वन बॉडी है, एम टू है, एम थ्री है, एम फोर है, ऐसे करके आगे फोर्स लगा रहे हो तो न्यूटन के सेकेंड लॉ के तहत एक्सेलरेशन भी आगे ही लगेगा, एक्सेलरेशन भी आगे ही लगेगा, बिल्कुल सही बात है। ये बात यह है कि आइडियल स्ट्रिंग में, आइडियल स्ट्रिंग मानने का रीजन ये रहता है कि at each and every point tension is same.
At each and every point tension remains same, at each and every point tension remains same, tension is same. यानी आइडियल, एक अगर आइडियल रस्सी है तो उसके किसी भी पॉइंट पर आप देख लोगे तो टेंशन सेम रहता है। समझ में आया कि नहीं आया? तो यार देखिए, अगर इधर देखो ये M2 वाली रस्सी इसको खींचेगा, अगर आगे खिंचाव होगा तो रस्सी में खिंचाव होगा, और टेंशन तो हमेशा अवे फ्रॉम ऑब्जेक्ट, तो T1 क्या लग गया, अवे फ्रॉम ऑब्जेक्ट, यानी T1 इस डायरेक्शन में, तो T1 इधर भी होएगा, ये भी इधर को भी खिंचाव आएगा, मतलब अवे फ्रॉम ऑब्जेक्ट, दोनों एक दूसरे को खींचेंगे। ये वाला इधर को T2 और ये वाला इसको खींचेगा तो T2, इधर में T3 और इधर में भी T3। अब बात ये आती है कि इसको सॉल्व कैसे करें, तो इसको बोलते हैं फ्री बॉडी डायग्राम। इसको क्या बोलते हैं? Free body diagram. सर ये फ्री बॉडी डायग्राम क्या होता है, मैं आपको बता दूं बच्चों, अगर आपको फ्री बॉडी डायग्राम पढ़ना है तो फ्री बॉडी डायग्राम में मतलब सिर्फ सिर्फ और सिर्फ इतना होता है बेटा कि एक बॉडी को ना पूरे सिस्टम से अलग कर दो, उसको रखो, उसके ऊपर जितने भी फोर्सेस है सबको एनालाइज करो, देखो और सारे फोर्सेस को बैलेंस कर दो, सारे फोर्सेस को बैलेंस कर दो। जैसे जैसे अगर मैं बताऊं आपको तो FBD for M1, FBD का एक रूल है, एफबीडी का एक रूल है, वो रूल कुछ ऐसा है बेटा कि वो रूल हमें हमेशा बोलेगा कि सर सपोर्टिंग फोर्स जो होगा ना उसमें से आप अपोजिंग फोर्स माइनस करोगे तो एमए के बराबर आएगा। भैया नेट मतलब ये सेकंड लॉ को हम बेसिकली बता रहे हैं आपको, सेकंड Laws Of Motion. देखो सपोर्टिंग फोर्स का मतलब जिस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन होगा वो वाला फोर्स ज्यादा होगा, उसमें से अगर कोई फोर्स उसको रोक रहा है तो वो वाला फोर्स माइनस कर दो, वो हो जाएगा आपका एमए के, मानी वही तो है नेट फोर्स। इसका मतलब भैया वही तो है ना नेट फोर्स, इसका मतलब सपोर्टिंग फोर्स में से आप अपोजिंग फोर्स को माइनस करिए, आप एमए के बराबर हो जाएंगे, आपका आंसर एमए के बराबर आ जाएगा। सपोर्टिंग फोर्स क्या है बेटा यहाँ पर, अगर आप सपोर्टिंग फोर्स की बात कर रहे हैं तो सपोर्टिंग फोर्स क्या है यहाँ पर आपका? सपोर्टिंग फोर्स कुछ नहीं है बच्चे आपका, दैट इज बेसिकली इधर, इधर तो आपका, इसमें तो आपका ये बॉडी है, एक्सेलरेशन की डायरेक्शन में T1 फोर्स लग रहा है और एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में, बॉडी का मास M1 है, पीछे कोई फोर्स नहीं लग रहा। तो भैया एफबीडी के लिए सपोर्टिंग फोर्स में से अपोजिंग फोर्स माइनस करोगे तो एमए आएगा। सपोर्ट कौन कर रहा है? T1, अपोज कोई नहीं कर रहा, बराबर M1A, बराबर M1A। तो इसका मतलब T1 हो गया M1A के बराबर, इसका मतलब बच्चों T1 हो गया M1A के बराबर। I hope this is very very clear to you. So T1 is M1A। Clear है भैया, बात समझ में आ रही है? हाँ सर। अब बात आएगी आपकी एफबीडी फॉर M2, अब आएगी बात एफबीडी फॉर M2।
FBD for M2 बेटा। M2 के एफबीडी के लिए आप क्या करेंगे, ये बॉडी है आपका, बेसिकली आगे की तरफ को T2 tension है और पीछे की तरफ को T1 है और आगे की तरफ को एक्सेलरेशन है और M2 body का मास है। और आपको एक छोटा सा मूल मंत्र याद है यहां पर कि सर सपोर्टिंग फोर्स में से अगर मैं अपोजिंग फोर्स माइनस करूंगा तो MA आएगा। और सपोर्टिंग का मतलब जो एक्सेलरेशन को सपोर्ट करता है, सपोर्टिंग फोर्स का मतलब क्या होता है, that force which is supporting acceleration. तो उस एक्सेलरेशन को सपोर्ट T2 कर रहा है, उसमें से जो उसको अपोज करेगा यानी T1 बराबर हो जाएगा M2A, बराबर हो जाएगा M2A। तो इसका मतलब सर, इसका मतलब सर T2 हो जाएगा M2A plus T1। तो T2 हो गया बेटा M1 plus M2A। इसी प्रकार से बच्चों जब हम आगे सॉल्व करेंगे तो हमारे पास T3 भी आएगा, T3 हो जाएगा M1 plus M2 plus M3 into A, और फिर हमारे पास F हो जाएगा, F is going to be M1 plus M2 plus M3 plus M4 into A। बच्चा पार्टी, ये कुछ ऐसी सी बात नहीं हो गई कि जैसे आपने इस पूरे को एज अ सिस्टम मान लिया, इधर को F force लगा रहे हो तो F बराबर MA, mass of system into A। समझ में आया? ये भी तो वही बात है, मास ऑफ सिस्टम ही तो है। तो ये है आपका, अगर एक हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में बॉडीज जो है वो आगे जा रही है और आपने इसके ऊपर कुछ F force लगाया तो उसका अगर आपसे इन्होंने एक्सेलरेशन भी पूछ लिया तो भी आप इजीली दे पा रहे होंगे। I hope this is very very clear to you all. बच्चा पार्टी इस कॉन्सेप्ट को करिए बहुत अच्छे से, मजे आएंगे और इसको नोट डाउन करिए। अब मैं चल रहा हूं सीधा सीधा पुली प्रॉब्लम पर, पुली सिस्टम पर। देखिए मैं यहां पर आपको एक बार फिर से बता दूं बच्चों कि यहां पर हम कोई क्वेश्चंस नहीं कर रहे, यहां पर हम कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स नहीं कर रहे, हम बेसिकली सिर्फ One Shot में इस चैप्टर को आपको समझा रहे हैं ताकि अगर आप एक क्विक रिवीजन करें तो आप इजीली ये चैप्टर कर सके। दो चैप्टर एक एक घंटे में ऑलरेडी आपके पास आ चुके हैं। ये थोड़ा सा लंबा चैप्टर है, हो सकता है एक घंटे के बजाय थोड़ा सा ज्यादा नहीं, थोड़ा सा लाइक सवा घंटा लग जाए ऐसा करके, बाकी ज्यादा इसमें भी टाइम नहीं लगना है। तो अब चलते हैं भैया पुली प्रॉब्लम पर। यहां पर आपके लिए क्या आसानी होती है, यहां पर अच्छा इसलिए होता है कि यहां पर आपके पास वो लाइव चैट में स्पैमिंग हो रही है, वो सब चीज हो रहा है, वो नहीं होगा आपके लिए। तो now we are going for pulley problem, मतलब अब हम पुली प्रॉब्लम कर रहे हैं। पुली प्रॉब्लम का मतलब क्या है बच्चों कि अगर आप देख रहे हैं तो यार ये एक पुली है, इधर से मेरे कुछ मासेस लटके हुए, इधर से भी मास लटका हुआ है, बात समझ में आ गई, और ये ऐसे करके है, ये M1 M2 body है, M1 body है, रस्सी सेम है इसलिए टेंशन तो सेम ही लगेगा, बट ये टी और टी ऊपर मिला के टू टी बन जाएंगे, ठीक है ना, ऐसे करके। भैया देखो ये नीचे की तरफ को आएगा और ये ऊपर की तरफ को जाएगा, एक नीचे आएगी और एक ऊपर जाएगी फिलहाल।
अब आपको एफबीडी बनाना है, आपको यहां पर ए बताना है और टी बताना है। इसके अंदर भी मैंने बहुत सारे प्रॉब्लम्स करवा रखे हैं, एक पूरे दो घंटे का पुली प्रॉब्लम का सेशन ले रखा है, इसके अंदर पुली और फिर प्रॉब्लम्स करवा रखे हैं। आप you can go that there also and check out that also. नीचे ए आ रहा है, ऊपर ए जा रहा है, तो आप ये कह सकते हैं कि सर नीचे आपका एम वन जी होगा, ऊपर टी होगा। Now you can say that FBD for M one, FBD for M one, FBD for M one के लिए क्या होगा, नीचे आपका एम वन जी होगा, ऊपर आपका टी टेंशन होगा और नीचे आपका ए एक्सेलरेशन होगा। सो यू कैन से बच्चों, you can say sir supporting force में से अपोजिंग फोर्स माइनस करो बराबर एम ए कर दो। सपोर्ट कौन कर रहा है, एम वन जी, अपोज कौन कर रहा है, टेंशन, बराबर क्या होगा, एम वन ए। ये रहा मेरा पहला एक्सप्रेशन, ये रहा मेरा पहला इक्वेशन। आई बात समझ? नाउ बच्चे FBD for M two, now बेटा एफबीडी फॉर एम टू। अब एम टू के एफबीडी में आप दिखाई दे रहा होगा क्या क्या हो रहा है यहां पर, देखो नीचे एम टू जी, तो सर लिख दो ना, नीचे एम टू जी, ऊपर टी टू। सपोर्ट कौन कर रहा है एक्सेलरेशन को, टी, अपोज कौन कर रहा है, एम टू जी। तो आप क्या कहोगे सर, ऊपर टी, नीचे एम टू जी और एक्सेलरेशन भी ऊपर। तो सर सपोर्टिंग फोर्स यहां पर माइनस अपोजिंग फोर्स बराबर एम ए। सपोर्ट कर रहा है भैया T minus M two G बराबर एम टू ए। समझ में आया? पहली बात तो ये है बच्चों, पहली बात तो ये है आपका, ये इसको यहां लिख रहा हूं F B D for M two, F B D for M two. सबसे पहली बात है बच्चों कि फॉर एक्सेलरेशन ऐड करते हैं, for acceleration add equation one and two, equation one and two बच्चे एक्सेलरेशन के लिए ऐड कर दो। इक्वेशन वन क्या है बेटा, इक्वेशन वन क्या है आपकी, M one G minus T, और इक्वेशन टू क्या है, plus T minus M two G बराबर बेटा M one A plus M two A. T से टी कट जाएगा, इधर से क्या आएगा M one minus M two bracket में जी आएगा बराबर M one plus M two bracket में ए आएगा, बराबर M one plus M two bracket में ए आएगा। तो we can say that A बराबर M one minus M two G over M one plus M two over M one plus M two. I hope this is very very clear to you all. मेरे हिसाब से ये आप सभी बच्चों को क्लियर है ये वाली बात। ए बराबर M one minus M two G upon M one plus M two. Clear है भैया, बात समझ में आ रही है? बिल्कुल सर। ये एक्सेलरेशन की कहानी है। आइए चलते हैं जरा नीचे टेंशन के लिए। तो टेंशन के लिए फर्स्ट को सेकंड से डिवाइड कर दो, ठीक है ना। So for tension.
For tension divide first and second, divide first and second. पहला क्या है, M one G minus T, M one G minus T, और दूसरा क्या है, T minus M two G बराबर M one A upon M two A. A से ए कट गया, ऐसा क्रॉस मारो इसको, तो M one M two G minus M two T. चलो आपको थोड़ा सा मतलब ऐसा नहीं बताते, एम टू को मल्टीप्लाई किया M one G minus T से, और इधर एम वन को मल्टीप्लाई किया T minus M two G से। देखिए भैया, M one M two G minus M two T बराबर M one T minus M one M two G, ऐसा हो गया। क्लियर है बेटा, बात समझ में आ रही है? तो सर इसको ऐसा करेंगे आप, M one M two G plus M one M two G बराबर M one T plus M two T. तो you can say two M one M two G बराबर M one plus M two into T. तो टी बराबर two M one M two G बराबर M one plus M two, two M one M two G बराबर M one plus M two. बात समझ में आ गई? ये तो टी है, वो जो रस्सी में, वो जो पुली में ऊपर लग रहा था ना, यू करके, यू करके ऐसा ऊपर जो टू टी लग रहा था, तो अगर टू टी लिखना होगा तो टू टी क्या करोगे, four M one M two G बटे में M one plus M two हो जाएगा, four M one M two G by M one plus M two हो जाएगा। I hope this is very very clear to you all. ये कुछ इस प्रकार के क्वेश्चंस है, कुछ इस प्रकार के कॉन्सेप्ट्स है जो आपसे पूछ सकता है। हाँ देखिए पुली बहुत लंबा है, ऐसा कोई छोटा नहीं है कि आप सोचो कि भाई छोटा है पुली या फिर हम कर लेंगे, no this is not like that. But हाँ ये चीज है बच्चों कि पुली के आपने यहाँ से बेसिक कॉन्सेप्ट सीख लिया, डिटेल वीडियो में जाइए उसको इंटू टू में देखिए, वहां से आपका पूरा पुली क्लियर हो जाएगा। अब हम कहां चलते हैं, लिफ्ट प्रॉब्लम्स पर चलते हैं, फिर उसके बाद फ्रिक्शन वाला कॉन्सेप्ट उठाएंगे। तो लिफ्ट प्रॉब्लम हम कर लेते हैं पहले, पांच मिनट का कॉन्सेप्ट है, पांच मिनट भी नहीं लगेंगे। लिफ्ट प्रॉब्लम्स बेटा, लिफ्ट में क्या होगा, या तो लिफ्ट रुकी हुई होगी या ऊपर जा रही होगी या नीचे आ रही होगी, है ना। और उस समय हमें यह देखना है कि हमारा एपरेंट वेट कितना है, मतलब हम आ, असल में उतने ही वेट के है या भारी दिखाई दे रहा है या हल्के है, ऐसा करके। तो आप ये कह सकते हैं बच्चों लिफ्ट प्रॉब्लम में, आप लिफ्ट प्रॉब्लम में ये कह सकते हैं कि सर ये देखिएगा, ये देखिएगा बच्चे, पहला case when lift is at rest, when lift is at rest बेटा, जब लिफ्ट रेस्ट पर है, यानी कि एक्सेलरेशन जीरो है बेटा, यानी ये बॉडी है, इसका नीचे mg लग रहा है, ऊपर इसका नॉर्मल रिएक्शन है, इस आर को मैं एपरेंट वेट बता रहा हूं, आर जो है ना मुझे उस समय में उसका वेट बता रहा है। एक्चुअली mg जो है यानी W वो एक्चुअल वेट है, बट जब लिफ्ट ऊपर जा रही है या नीचे आ रही है या रुकी हुई है तो एक्चुअल वेट और अपरेंट वेट में कुछ चेंज होता है। हमें थोड़ा सा भारीपना फील होता है या हल्का फील होता है, डिपेंडिंग अपॉन लिफ्ट कहां पर जा रही है, ऊपर जा रही है, नीचे जा रही है, क्या एक्सेलरेशन है, किस तरीके से क्या हो रहा है। तो now you can say, you guys can say that इधर तो बच्चा एक्सेलरेशन जीरो है, तो यानी बॉडी के ऊपर जितने भी फोर्सेस है वो आपस में एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं, तो इसका मतलब आर बराबर mg हो जाएगा, इसका मतलब आर बराबर mg हो जाएगा। अभी आर mg का मतलब है कि अपरेंट वेट एक्चुअल वेट के बराबर है, मतलब जब लिफ्ट रुका हुआ है आपका अपरेंट वेट बराबर एक्चुअल वेट है। इसका मतलब यह है बेटा कि जब लिफ्ट रुका हुआ है ना बेटा, तो उस समय आप कह सकते हो कि सर हम जितने जो हमारा एक्चुअल वेट है ना वही आपका वहां पर दिखाई दे रहा होगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं आएंगे। What if lift ऊपर जा रहा है, what if lift नीचे आ रहा है, तो ये पहला केस था। Now second case, now second case, lift is, lift is moving upwards with acceleration a. Lift is moving upward with acceleration a. Lift जो है ना a acceleration के साथ ऊपर जा रहा है, लिफ्ट जो है ना a acceleration के साथ ऊपर जा रहा है। जी बिल्कुल सही बात है। बॉडी है, नीचे mg लगेगा, ऊपर नॉर्मल रिएक्शन R लगेगा और ये a acceleration के साथ ऊपर जा रहा है। बात समझ में आ गई बच्चों? इस केस में भी क्या ही होगा, सपोर्टिंग फोर्स में से अपोजिंग फोर्स माइनस करोगे तो ma होगा, तो ma होगा। इसका मतलब बच्चों सपोर्टिंग कौन है, R, opposing कौन है, mg, बराबर ma। तो R बराबर क्या हो गया, mg प्लस ma, यानी R बराबर एक्चुअल वेट के साथ भी कुछ जुड़ रहा है। तो you can say बच्चे कि apparent weight is greater than actual weight, यानी वेट इंक्रीजेस, यानी वेट इंक्रीजेस। बात समझ में आ रही है? यानी एपरेंट वेट जो है वो वेट एक्चुअल वेट से बढ़ जाएगा जब आप ऊपर जा रहे हैं, लिफ्ट जब ऊपर जा रही है, जब आप ऊपर जा रहे हैं कुछ ए एक्सेलरेशन के साथ बच्चे, जब आप ऊपर कुछ ए एक्सेलरेशन के साथ जा रहे हैं, तो उस केस में बेटा, उस केस में अगर आप देख रहे हैं whenever you are moving above upward with a acceleration, वहां पर बच्चा पार्टी आप ये देख सकते हैं कि आपकी बॉडी का वेट थोड़ा सा बढ़ता हुआ आपको फील हो रहा होगा, आपको ऐसा लगेगा जैसे हम भारी हो गए। क्लियर है भैया, बात समझ में आ गई? जी बिल्कुल सर। अब तीसरा केस और एक चौथा केस। तीसरा में ये है बच्चे कि when lift is moving downward with a acceleration, when lift is moving downward When lift is moving downward with acceleration a, with acceleration a, जब लिफ्ट नीचे आ रहा है ए एक्सेलरेशन के साथ। बड़ी सिंपल सी बात है बच्चे, बड़ी सिंपल सी बात है। नीचे mg है, ऊपर r है और नीचे a एक्सेलरेशन लग रहा है। तो आप कहेंगे सर सपोर्टिंग फोर्स में से अपोजिंग फोर्स माइनस करो, ma के बराबर करो। सपोर्टिंग mg है, अपोजिंग r है, बराबर ma हो जाएगा, तो r बराबर mg माइनस ma हो जाएगा। और आपको ऐसा लगेगा बेटा कि जैसे आपका एपरेंट वेट डिक्रीज हो गया, यानी एपरेंट वेट डिक्रीजेस, यानी एपरेंट वेट डिक्रीजेस, या यूं कहिए now apparent weight is less than actual weight. Lift अगर नीचे आएगी ए एक्सेलरेशन के साथ, आपको ऐसा लगेगा जैसे हमारा एपरेंट वेट जो है वो घट रहा है, हमें जो है ना, हमें जो है ना ऐसा लगेगा जैसे हम हल्के हो गए इंस्टेड ऑफ भारी के। And the last case, when lift falls freely. आपने फ्री फॉल का कॉन्सेप्ट पढ़ा मेरे साथ, पिछले ही चैप्टर में भी समझाया था कि जब सिर्फ ग्रेविटी उसके ऊपर फोर्स लगा रही है, बाकी कोई फोर्स नहीं लग रहा, तो व्हेन लिफ्ट फॉल्स फ्रीली, ये कब हो सकता है बच्चे? जब लिफ्ट की केबल टूट जाए, जब लिफ्ट की केबल ब्रेक हो जाए, when cable of, when cable of lift breaks, ठीक है ना, जब लिफ्ट की केबल टूट जाए तो उस समय ये नीचे तो आएगा, उस समय ये नीचे तो आएगा बट एक्सेलरेशन जी के बराबर हो जाएगा, यानी नीचे एम जी, इधर को आर, इधर को आर, तो आप ये कह सकते हो कि सर नीचे एम जी है ऊपर आर है, तो इस समय बेटा सपोर्टिंग एम जी अपोजिंग आर है बराबर एम ए, ए की जगह जी हो जाएगा, भैया आर बराबर एम जी माइनस एम जी हो जाएगा। You can say apparent weight ही जीरो हो गया। और इस कॉन्सेप्ट को बेटा, इस कॉन्सेप्ट को हम लोग क्या बोलते हैं? वेटलेसनेस। इस कॉन्सेप्ट को हम लोग क्या बोलते हैं बच्चों? वेटलेसनेस। इस कॉन्सेप्ट को हम वेटलेसनेस बोलते हैं। वेटलेसनेस का मतलब यह है बच्चों कि हमें अपने वजन महसूस ही नहीं होगा, मतलब आप ऑलरेडी, ठीक है ना, समझ रहे हो ना, ठीक है। तो आपका कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। ये लिफ्ट केसेस था, फ्रिक्शन से पहले पहले का हमने ये कॉन्सेप्ट कर लिया आपके साथ। अब हम सीधा सीधा चल रहे हैं फ्रिक्शन की तरफ। आई होप यहां तक आप एंजॉय कर रहे हैं बच्चों। देखो ये जो कॉन्सेप्ट्स है ना ये जरूरी है। One Shot आपका चल रहा है, रिवीजन हो रही है, साथ ही साथ में मुझे टैग करना ना भूलिएगा। आप लोग को पता ही है कि हैशटैग VKARMY से आप टैग करेंगे अगर आपने पूरा वीडियो देखा होगा तो ही, क्योंकि मैं हमेशा ये लास्ट में बोल रहा हूं सो दैट मुझे पता चले भाई देख कौन रहा है पूरी वीडियो को। ऐसा तो नहीं कहीं ऊपर ऊपर से शुरुआत में देख लिया और टैग कर दिया, हाँ सर हमें तो, हमने तो आपकी वीडियो देखी। तो ऐसा नहीं करना है, आपको पूरा वीडियो देखना है और पूरा अच्छे से इसको रिवाइज करना है One Shot में, फिर अपने क्वेश्चंस लगाने हैं। बहुत सारी चीजें होती है बच्चा पार्टी, आपको उस तरीके से लेकर चलना। I hope you guys will be doing that. Okay, चलिए, चलिए बच्चों फ्रिक्शन की तरफ चलते हैं, राइट। कहां चलते हैं? फ्रिक्शन की तरफ चलते हैं बच्चों।
तो अब शुरू कर लेते हैं फ्रिक्शन, ठीक है ना। थोड़ा सा मैंने गैप ले लिया क्योंकि you know या so let's start with the friction वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है ना। फ्रिक्शन की शुरुआत कर रहे हैं। अभी फ्रिक्शन क्या है आप सभी को बता दो बेटा। जैसे हम अगर देख पा रहे हैं, अगर आप यहाँ पर देखोगे तो सपोज करते हैं कोई भी बॉडी है, अगर आप देख रहे हैं कि वो मूव कर रहा है आगे, तो उसी के मतलब मोशन के ऑपोजिट डायरेक्शन में एक फ्रिक्शन लग रहा है, एक एक ऑपोजिशन वाला फोर्स लग रहा है, which is known as friction, parallel to the surface. बात समझ में आ रही है? Parallel to surface. For an example, ये अगर मेरे पास सरफेस है, इधर आपने यहां पर, इधर आपने यहां पर एक ब्लॉक रखा, आगे को आप एफ फोर्स लगा रहे हैं तो पीछे एक सरफेस के पैरेलल एक फ्रिक्शन फोर्स यानी ऑपोजिशन वाला फोर्स लग रहा है। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो डिपेंडिंग अपॉन दिस कि ये जो सरफेस के पैरेलल लग रहा है, यहां पर अगर आप देख पा रहे हो ना, तो ये फ्रिक्शन जो है ना, ये फ्रिक्शन जो है ना बेटा, तीन तरीके का हो सकता है। इट्स लाइक आपका स्टैटिक, लिमिटिंग और kinetic. Sir what is this mean? ये स्टैटिक का क्या मतलब है, लिमिटिंग का क्या मतलब है, काइनेटिक का क्या मतलब है? अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक है जब बॉडी रेस्ट पर है और आप अप्लाइड फोर्स मतलब आप कुछ फोर्स लगा रहे हो और फिर आपका एक ऐसा फ्रिक्शन लग रहा है, फिर आपका एक ऐसा फ्रिक्शन लग रहा है जो बॉडी को मतलब जो बॉडी के मतलब मोशन के अपोजिट डायरेक्शन में। आप कह रहे हो सर बॉडी तो रेस्ट पे है, हाँ बॉडी रेस्ट पे है, तो बॉडी रेस्ट पे उसके बावजूद देखो सपोज करो आप ना फोर्स लगा रहे हो बट बॉडी चल नहीं रहा है, लेकिन यार वो चल इसलिए नहीं रहा है क्योंकि आप पीछे से कोई फोर्स लग रहा है जिसको बोलते हैं फ्रिक्शनल फोर्स। थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझाता हूं आपको, एक ना एग्जाम्पल के थ्रू समझो, ज्यादा समझ में आएगा। मान लेते हैं ये ब्लॉक है, यहां पे रखा हुआ है, आपने यहां से सपोज करो एफ फोर्स लगाया, पीछे से एक एफ फ्रिक्शन फोर्स भी लगा सरफेस के पैरेलल, पीछे से एक फ्रिक्शन फोर्स भी लगा। अब मैं क्या कर रहा हूं, अब मैं यहीं पर इसी ब्लॉक के ऊपर अप्लाइड फोर्स को थोड़ा बढ़ा दे रहा हूं, तो मेरा फ्रिक्शन फोर्स भी जो है ना वो भी बढ़ जाएगा, फ्रिक्शन फोर्स भी बढ़ जाएगा। एक समय आएगा, एक समय आएगा बेटा जब मैं अप्लाइड फोर्स को बढ़ा दूंगा तो अब फ्रिक्शन फोर्स ना मैक्सिमम हो जाएगा, ये अब एफ एस मैक्स हो जाएगा, ये एफ एस है, ये एफ एस है, ये अब मैक्सिमम हो जाएगा। अब अप्लाइड फोर्स को थोड़ा और बढ़ाओगे ना तो इस समय आपका फ्रिक्शन अब रिड्यूस हो जाएगा, अब फ्रिक्शन आपका कम होने लग जाएगा। समझ में आ रही है बात?
इसका मतलब अब आप अप्लाइड फोर्स बढ़ा रहे हैं तो अब आपका फ्रिक्शन थोड़ा रिड्यूस हो जाएगा, and that friction is F K, मतलब एफ के के नाम से जान रहा हूं मैं इसको। What is this, what is this meaning? बच्चे सपोज करो आपने 10 न्यूटन फोर्स लगाया तो पीछे से 10 न्यूटन फ्रिक्शनल फोर्स लगा, आपने 20 लगाया तो पीछे से 20 न्यूटन फ्रिक्शन फोर्स लगा, आपने 30 लगाया और अब 30 न्यूटन फ्रिक्शन फोर्स लग गया मान लेते हैं। दिस सिंपली मींस कि यार अब ना बस बॉडी चलने वाली है, अब आप 31 न्यूटन लगा दोगे ना तो पीछे वाला फ्रिक्शन कम हो जाएगा और बॉडी चलने लग जाएगी। तो जब बॉडी रेस्ट पे था स्टैटिक फ्रिक्शन, और जब स्टैटिक फ्रिक्शन मैक्सिमम हो गया तो इधर मैक्सिमम स्टैटिक फ्रिक्शन और लिमिटिंग फ्रिक्शन, और जब बॉडी चलने लग गई तो काइनेटिक फ्रिक्शन। तो क्या क्या हुआ, एक तो स्टैटिक फ्रिक्शन, एक तो स्टैटिक फ्रिक्शन, दूसरा आपका लिमिटिंग फ्रिक्शन और तीसरा आपका काइनेटिक फ्रिक्शन, तीसरा आपका kinetic friction, third one is your kinetic friction बेटा। अब समझो दिमाग चीज को देखो। अब जब आप देख पा रहे हो ना यहां पर, तो सबसे पहले पहले अब जब आप देख पा रहे हो यहां पर, तो सबसे पहले पहले आपका, सबसे पहले पहले आपका एंगल ऑफ फ्रिक्शन आएगा। क्या आएगा? Angle of friction. But even angle of friction से पहले भी ना एक दो चीजें बताना चाहता हूं मैं। ये जो फ्रिक्शन फोर्स है ना, ये डिपेंड करता है बेटा, अगर ये नीचे एमजी लगाएगा ना और ऊपर नॉर्मल रिएक्शन, तो ये नॉर्मल रिएक्शन पे डिपेंड करता है। तो इसलिए एफएस होता है म्यू एस आर और एफएस मैक्स भी होगा म्यू एस आर क्योंकि बॉडी स्टिल एट रेस्ट, और एफ के होगा म्यू के इंटू आर. यहां पर बॉडी इज एट रेस्ट, यहां पर मैक्सिमम लिमिटिंग फ्रिक्शन और यहां पर काइनेटिक, मतलब बॉडी जब मोशन में, यहां पर बॉडी जब मोशन में। मेरी बात समझ रहे हो आप लोग? तो now you can say that, now you can say that कि आपका एक आएगा एंगल ऑफ फ्रिक्शन। वो जो म्यू था ना, that was coefficient of friction. वहां से अपने को पता चलता है भैया कौन सा सरफेस कितना ज्यादा रफ है, कैसे कौन सा सरफेस वर्क कर रहा है। तो सबसे पहले पहले आप एंगल ऑफ फ्रिक्शन की बात कर रहे हैं। क्या है ये एंगल ऑफ फ्रिक्शन? इसका मतलब ये है बेटा कि अगर ब्लॉक रखा हुआ है, आप अप्लाइड फोर्स लगाओगे, पीछे की डायरेक्शन में फ्रिक्शन फोर्स लगेगा, नीचे में एमजी लगेगा तो ऊपर में आर लगेगा, यानी नॉर्मल रिएक्शन लगेगा। अब यार ये नॉर्मल रिएक्शन और फ्रिक्शन फोर्स का जो रिजल्टेंट होगा ना, ये वाला, ये रिजल्टेंट जो नॉर्मल रिएक्शन के साथ एंगल बना रहा है, this is angle of friction. फिर से समझो, बॉडी रखी हुई है, हाँ सर, नीचे एमजी लग रहा है, ऊपर आर लग रहा है, पीछे एफ लग रहा है, आगे एफ लग रहा है, आगे अप्लाइड है, पीछे फ्रिक्शन। तो ये जो पीछे वाला फ्रिक्शनल फोर्स है ना बेटा, ये जो पीछे वाला फ्रिक्शनल फोर्स है, ये और वो जो नॉर्मल रिएक्शन है, ये दोनों आपस में, ये दोनों आपस में जो रिजल्टेंट वाले के साथ, मतलब एक रिजल्टेंट बना रहे होंगे, तो वो जो रिजल्टेंट है वो नॉर्मल रिएक्शन के साथ जो एंगल बना रहा है ना, that is your angle of friction theta. तो you can say यहां पर अगर आप देखोगे तो यार tan theta क्या होगा, परपेंडिकुलर यानी फ्रिक्शन अपॉन बेस यानी आर। अब जनरली एफ बराबर म्यू आर होता है, तो एफ बटा आर तो आपका म्यू हो ही गया, तो इसका मतलब tan theta क्या हुआ, म्यू के बराबर हो गया। ये रहा मेरा पहला एक्सप्रेशन tan theta. अब ये बॉडी चली नहीं है तो म्यू एस लिख लो आप, बॉडी अभी चली नहीं है तो आप म्यू एस लिख लो, ठीक है ना। Is it clear बच्चा party? I hope this is very very clear to you. अब एक बात करेंगे, अब अब ना, अब अब सरफेस स्लैंट मतलब हॉरिजॉन्टल नहीं है, अब ऐसा यूज इंक्लाइंड है। सो नाउ इस कॉन्सेप्ट में आएगा मेरे पास एंगल ऑफ रिपोज। क्या आएगा? Angle of repose. What is this angle of repose बेटा? इसका मतलब ये है बेटा कि एक इंक्लाइंड सरफेस है, आपने ऑब्जेक्ट रखा है, ये मिनिमम एंगल, जैसे अगर ये मेरे पास एक सरफेस है फॉर एन एग्जांपल, एक सरफेस है मेरे पास ये, ठीक है ना, और इसके ऊपर मैं कोई ऑब्जेक्ट रख रहा हूं। अभी वो मिनिमम एंगल, बस अभी बॉडी ऑब्जेक्ट स्लाइड करने वाला, हल्का सा ऐसे कर दूंगा तो ऑब्जेक्ट जो है स्लाइड कर, मतलब ये ये है एंगल ऑफ रिपोज, ग्राउंड के साथ जो एंगल बना रहा है। उसके बाद जो है ना ये स्लाइड करने लग जाएगा। तो this minimum angle, minimum angle which is making that slant surface with the horizontal, that is known as angle of repose. अगर आप ध्यान से देखोगे नीचे ग्राउंड के परपेंडिकुलर mg होगा, ये mg sin theta होगा, ये mg cos theta होगा, इवन थीटा क्यों होगा, फाई होगा ना, ये mg cos phi होगा, और ये तो r है ही है, ठीक है ना। तो अगर आप ध्यान से देख पा रहे हो तो क्योंकि नीचे ये mg cos phi इसको नीचे लेके जाएगा तो पीछे से फ्रिक्शन लगेगा, हाँ सर, तो इसका मतलब अभी चल नहीं रहा है, अभी तो रेस्ट पे ही है। तो आपने कहा सर mg cos phi जो है वो F के बराबर हो गया, और दूसरा mg sin phi जो है वो आपका R के बराबर हो गया। तो दोनों को आप एक काम करिए, डिवाइड करिए, like mg sin phi by mg cos phi is equals to, is equals to आपका, आपका एक सेकेंड, यहां पे मैंने थोड़ी सी गड़बड़ कर दी, यहां पे मैंने थोड़ी सी गड़बड़ कर दी, this is mg cos phi, this is mg sin phi, ठीक है ना, ये मैं वही सोच रहा हूं मैंने ये क्या कर दिया, this is mg sin phi, तो यहां पर उल्टा हो जाएगा, यानी कि mg cos phi तो आपका r के बराबर हो जाएगा और mg sin phi आपका f के बराबर, तो यहां पर f by r आ जाएगा। अगर आप देखोगे mg से mg cut गया, tan phi आ गया, इसका मतलब tan phi बराबर f by r क्या हो गया, mu s, तो आप ये दूसरा एक्सप्रेशन आ गया। पहले आपका टेन थीटा म्यू एस के बराबर था, अब टेन फाइव म्यू एस के बराबर है, तो आप ये भी तो कह सकते हो, आप यहां पर ये भी तो कह सकते हो कि sir from first and second आपका थीटा बराबर phi, from first and second आपका थीटा बराबर फाई, यानी फर्स्ट और सेकंड से आपको ये पता चला कि एंगल ऑफ फ्रिक्शन हो भले ही, चाहे एंगल ऑफ रिपोज हो, बात तो एक ही है। आपको ये पता चला कि सर एंगल ऑफ फ्रिक्शन हो, एंगल ऑफ फ्रिक्शन हो चाहे एंगल ऑफ रिपोज हो, दोनों आपस में बराबर होंगे। Is it clear guys? Is it clear बच्चों? तो angle of friction is equals to angle of repose. I hope this is very very clear to you. मेरे हिसाब से ये कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है आप लोग को, राइट बच्चा पार्टी? तो ये था आपका इस केस। अब इसमें एक कॉन्सेप्ट मैं पढ़ाऊंगा आपको, और वो एक कॉन्सेप्ट पढ़ाने के बाद फिर मैं आपको बताऊंगा कुछ। जैसे आप ध्यान से देखिएगा कि बॉडी अगर नीचे आ रही है या ऊपर जा रही है विद सम एक्सेलरेशन, तो you can say that acceleration of a body sliding down an inclined surface, ठीक है ना, एन इंक्लाइंड सरफेस, बट वो भी कैसा बेटा, रफ है। Acceleration of a body, acceleration of a body sliding down an inclined rough surface, ठीक है ना, ठीक है जी। आप देखिए क्या कर रहे हैं सर, एक बॉडी है यू करके, इधर एम जी, ओके सर, इधर एम जी कॉस फाई, ये भी बात सही है, सामने आर, इधर M G sine phi, phi ले रहे हो तो फाई ले लिया आपने, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो फाई थीटा कुछ भी ले लो आप। नीचे ये लग रहा है, आप एक काम कर रहे हैं, आप ना नीचे की तरफ कोई अप्लाइड फोर्स भी लगा रहे हैं पी, ठीक है ना। तो ऐसा मत लिखो आप, इवन ऐसा लिखो कि इसी डायरेक्शन में एक पी फोर्स भी लग रहा है, तो माने नीचे एक्सेलरेट होगा बट पीछे फ्रिक्शन फोर्स लगेगा सरफेस के पैर। अगर आप ध्यान दोगे तो सबसे पहले पहले तो क्या होगा, एम जी कॉस फाई बराबर आर होगा, बट उससे अपने को कोई लेना देना है नहीं क्योंकि उसने तो बैलेंस कर दिया। हमें तो ये देखना है कि भैया सपोर्टिंग फोर्स में से अगर आप ऑपोजिंग फोर्स को माइनस करोगे तो एम ए के बराबर आएगा। सपोर्ट कौन कर रहा है इधर, ए को, M G sine phi. Oppose कौन कर रहा है, एफ। साथ ही साथ में एम जी साइन फाई के साथ पी भी लग रहा है, यानी एक अप्लाइड फोर्स भी तो लग रहा है, तो P plus M G sine phi, और इनको अपोज कौन कर रहा है, स्मॉल एफ, बराबर एम ए हो जाएगा ये तो, ठीक है ना, बराबर एम ए हो जाएगा। अपने को ए ही तो चाहिए, तो एक काम करिए, पहले एफ की जगह वैल्यू पुट करिए, पहले एफ की जगह वैल्यू पुट करिए। एफ क्या होता है, म्यू आर, और आर तो एम जी कॉस फाई है, so mu M G cos phi या cos theta depending upon that. तो इसका मतलब, इसका मतलब बेटा P plus M g sine phi minus mu m g cos phi is equals to m a. अब एम से डिवाइड मारो तो ये हो जाएगा P by M plus g sine phi minus mu g cos phi बराबर ए बराबर a. So this is your acceleration, this is your acceleration. Is it clear? ये है आपका acceleration of a block when body is sliding down the rough inclined plane. मेरी बात समझ में आ गई? जहां पर P क्या है, जहां पर P क्या है, अप्लाइड फोर्स। P क्या है बेटा? Applied force. I hope this is very very clear to you. P is your applied force. तो ये है, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। Acceleration of a body sliding down rough inclined plane, sliding down rough inclined plane. बात समझ में आ रही है? I hope this is very very clear to you. अब एक काम करते हैं, ज्यादा चीजें नहीं बची हमारे पास, दो तीन चीजें बची है, पहले वो देख लेते हैं। जैसे आप देखिए यहां पर, तो यहां पर हमारे पास आएगा बेटा आ, अपना motion of a car on a levelled road, motion of a car, ठीक है ना, motion of a car on a levelled road, एक गाड़ी का मोशन एक लेवल्ड रोड पर बेटा, motion of a car on a levelled road. इसका क्या मतलब है, ध्यान से देखिएगा। एक रोड है लेवल्ड, एक कार है, नीचे एमजी लगेगा, ऊपर में आर लगेगा, और आप क्या कर रहे हैं, गाड़ी को ऐसे सर्कल में घुमाने की कोशिश कर रहे हैं। गाड़ी यू घूमेगा तो इधर से आपका फ्रिक्शन लगेगा, क्योंकि गाड़ी इस साइड जा रहा है तो फ्रिक्शन लेफ्ट में टायर लगाएगा, यानी इस डायरेक्शन में आपका फ्रिक्शन लगेगा, यानी इस डायरेक्शन में आपका फ्रिक्शन लगेगा। बात समझ में आ रही है? इस डायरेक्शन में आपका फ्रिक्शन लग रहा होगा। मैंने कहा था सेंट्रीपिटल फोर्स, सर, जब सर्कल में घूमेगा तो सर्कल के सेंटर की तरफ एक फोर्स लगता है विच इज सेंट्रीपिटल फोर्स। वो सेंटर सीकिंग फोर्स जो है वो कोई नया फोर्स नहीं होता, उसके लिए कभी रस्सी काम करती है, टेंशन मतलब कभी आपका फ्रिक्शनल फोर्स। तो यहां पर, यहां पर उसको घुमाने के लिए जो फोर्स बैलेंस कर रहा है सेंट्रीपिटल को, वो फ्रिक्शन ही तो है। इसका मतलब बच्चे फ्रिक्शनल फोर्स जो है that must be greater than और equal to m v square by r. बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? मतलब अगर बॉडी को टू, ये किस लिए है? टू अवॉइड स्किडिंग। ये किस लिए है? To avoid skidding. मतलब, मतलब ये बेटा कि अगर बॉडी को, अगर बॉडी को आपको एक, एक सर्कल में घुमाना है, ठीक है ना, और वो स्किड ना करे और वो, अ, अपना, अ, यहां से मतलब जो भी है ना, मतलब बॉडी इजीली सर्कल में घूम जाए, तो आपका फ्रिक्शन फोर्स जो है that must be equal to और greater than m v square by r. वो सेंट्रीपिटल फोर्स के बराबर या उससे बड़ा होना चाहिए। अब फ्रिक्शन फोर्स तो म्यू आर होता है, हाँ सर, तो इसका मतलब mu r should be greater than और equal to M V square by R. अब आर तो क्या है, M g, so mu m g should be greater than और equal to M V square बटा आर। एम से एम काट दो तो v square is less than और इक्वल टू म्यू आर जी, तो v is less than और equal to under root mu r g, तो v maximum जो होगा that is mu r g का रूट। यानी कि, यानी कि अगर आप ध्यान से देखोगे बेटा, यानी कि अगर आप ध्यान से देखोगे, एक बॉडी है अगर वो सर्कल में घूम रही है, एक बॉडी है अगर वो आपकी सर्कल में घूम रही है बेटा, तो उस समय, उस समय जो मैक्सिमम स्पीड है सच दैट गाड़ी will not leave the circle और गाड़ी will not skid, that is under root mu r g, under root mu r g होगी। मेरी बात समझ में आ गई? इज इट क्लियर बच्चा पार्टी? क्लियर है भैया? आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। अब क्योंकि यार गाड़ी के टायर और रोड में काफी ज्यादा वियरिंग टियरिंग होता है, ये टायर है रोड है, वियरिंग एंड टियरिंग बहुत ज्यादा हो रहा है, तो इसलिए बच्चे उस वियरिंग एंड टियरिंग को अवॉइड करने के लिए, उस टायर फट ना जाए, हम रोड को ही थोड़ा सा इंक्लाइन कर देते, यू करके ऐसा उठा देते रोड को, ऐसा ऐसा उठा देते। That is known as banking of road. Very very important topic बेटा, बैंकिंग ऑफ रोड, और you can say, और यू कैन से बेटा motion of a car on a banked road, और यू कैन से बेटा motion of a car on a banked road. एक उठे हुए रोड के ऊपर गाड़ी का मोशन होना कैसे करोगे आप? बड़ी सिंपल सी बात है यार, रोड उठाया, गाड़ी रखी, हाँ सर। अब जब ऐसा हो रहा है ना बेटा, तो इस केस में दो तीन चीजें हैं। नीचे तो एमजी लगेगा, असल में यहां पर बहुत सिंपल सी बात है, गाड़ी आपकी यू घूम रही है तो नीचे की डायरेक्शन में फ्रिक्शन लगेगा, ठीक है ना, ये भी बात सही है। आप ध्यान से देखिएगा भैया, ऊपर की डायरेक्शन में परपेंडिकुलर में आर लगेगा इस गाड़ी को, क्योंकि देखिए भाई बड़ी सिंपल सी बात है यार, वहां पर फ्रिक्शन बहुत ज्यादा था, ठीक है ना। अगर फ्रिक्शन कम होगा तो बॉडी को नीचे लाने के लिए कोई तो साथ देना चाहिए उसके, तो इसलिए हमने आर के ही कंपोनेंट बनाए, एक ये और एक ये। बात समझ में आ रही है? एक ये और एक ये बेटा, ठीक है ना, जो कि थोड़ा ऐसे बना दो आप, एक ये वाला और एक ये वाला। ये अगर थीटा है तो ये भी थीटा होगा, तो ये आर कॉस थीटा हो जाएगा और ये आर साइन थीटा हो जाएगा। समझ में आ गया? फ्रिक्शन के भी तो कंपोनेंट ब्रेक हो रहे हैं, एक ये वाला और एक नीचे वाला।
ठीक है ना, यानी ये हो जाएगा एफ कॉस थीटा और ये हो जाएगा एफ साइन थीटा। बात समझ में आ रही? और एम जी के कंपोनेंट अगर तोड़ने हो तो एक इस डायरेक्शन में, एक इस डायरेक्शन में, जिसमें ये वाला आपका m g cos theta r को सपोर्ट कर रहा होगा, m g cos theta r को सपोर्ट कर रहा होगा। ध्यान से देखिएगा भैया, लेफ्ट साइड में जो है वो सेंट्रीपिटल फोर्स को बैलेंस कर रहे होंगे, यानी पहला जो अपने पास एक्सप्रेशन आएगा that is r sine theta plus friction force बराबर होगा एम वी स्क्वायर बटा आर के। और दूसरा, दूसरा बेटा अगर दूसरे की बात देखोगे तो ऊपर वाले फोर्स नीचे वाले के बराबर होंगे, यानी ऊपर आर कॉस थीटा नीचे m g plus F sine theta बराबर आर कॉस थीटा होगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, आप ऐसा करो that sir r cos theta बराबर m g plus F sine theta, F sine theta को इधर ले आओ, एफ साइन थीटा को इधर लेके आओ, ये दूसरा, ये पहला एक्सप्रेशन है, ये दूसरा। दूसरे में आप करोगे r cos theta minus F sine theta equals to m g, ये दूसरा हो गया। आप एक काम करिए, दोनों को डिवाइड करिए, दोनों को डिवाइड करिए, और you can say that r sine theta plus F divided by r cos theta minus F sine theta equals to बेटा, इक्वल्स टू बच्चे m v square by r into m g, m v square by r into m g. M से एम कैंसिल आउट हो गया। यहां से अगर इसको फर्दर कैरी फॉरवर्ड करना है तो मैं आपके लिए बता रहा हूं, आप देखिए कैसे करोगे। यहां पर आप एक काम करिए, डिवाइड करिए, divide denominator and numerator by r cos theta, divide numerator and denominator by r cos theta. Numerator और डिनोमिनेटर दोनों को डिवाइड करिए आर कॉस थीटा से। तो you can say sir r sine theta plus F by, even ऐसा करो ना, upon r cos theta plus F by r cos theta divided by, ठीक है ना, divided by r sine theta over r cos theta minus F sine theta over r cos theta बराबर बेटा v square by r g. R से आर कटा, ऊपर मिला टेन थीटा प्लस आपका ऊपर क्या था, एफ तो था नहीं ना यहाँ पर, आर साइन थीटा प्लस, अरे एक second, r sine theta plus F cos theta है ना बेटा, यहाँ पर गड़बड़ हो गई, प्लस एफ कॉस थीटा करो यहाँ पर, तो ये हो जाएगा आपका एफ बाय आर। डिवाइड हुआ अपना, आर से आर कटा, ठीक है ना, और इवन नीचे क्या था, एक सेकंड होल्ड करो आप लोग, कुछ गड़बड़ कर रहे हैं हम लोग, just give me a second guys. आपने करा sir r cos theta R cos theta minus F sine theta, तो यहां पर आर कॉस थीटा आएगा ना, सॉरी गाइस थोड़ा सा मेरा ध्यान भटक गया शायद, ठीक है ना। तो ये वन हो जाएगा माइनस एफ बाय आर। एक चीज मैं और आपको बता रहा हूं, साथ में टेन थीटा भी है। एक चीज आपको और बता रहा हूं, अपने को जब लॉजिक क्लियर है ना तो आप टर्म्स को ऊपर नीचे भी ले लोगे, आपको समझ में आ जाएगा अच्छा ये ऐसे नहीं होना है, ठीक है ना। तो ये क्या हुआ बेटा, V square by R G के बराबर हो गया। अगर आप देखोगे तो यहां से बेटा टेन थीटा प्लस म्यू, क्योंकि एफ बाय आर म्यू हो गया, upon one minus mu tan theta बराबर V square by R G हो जाएगा, बराबर V square by R G हो जाएगा। इज इट क्लियर बच्चा पार्टी, इज इट क्लियर बच्चों? तो tan theta plus mu upon one minus mu tan theta is going to be equals V square by R G. I hope this is very very clear to you all, right बच्चों? तो tan theta plus mu upon one minus mu tan theta equals to V square by R G. Concept समझ में आ रहा है आप सभी बच्चों को, क्लियर है? तो यहां से भी अगर आपको v चाहिए तो आप क्या करोगे, v स्क्वायर बराबर बेटा R G tan theta plus mu upon one minus mu tan theta, और यू कैन से v बराबर under root of R G tan theta plus mu upon one minus mu tan theta. समझ में आया आपको? वो ऐसा भी कह सकता है कि सर अगर एक स्मूथ सरफेस पे रफ कर आप उसको घुमा रहे हो तब क्या होगा? So if if friction is absent, so if friction is absent बेटा, अगर तो फ्रिक्शन एब्सेंट है तो आपका म्यू क्या होगा, जीरो होगा। तो v क्या हो जाएगा, जहां जहां म्यू है वहां वहां जीरो कर दो तो v हो जाएगा under root R G tan theta. तो असल में वो ऐसे क्वेश्चन भी कभी कभार आपसे पूछ लेता है। Is it clear? Now second last topic of this chapter वो मैं आपको बता रहा हूं। क्या बच्चों? बेंडिंग ऑफ अ साइक्लिस्ट बेटा, क्या? Bending of a cyclist, clear है बच्चे? So bending of a cyclist, bending of a cyclist बच्चे, एक साइक्लिस्ट का बेंड होना। अगर आप देख पाओगे तो यार ऐसा होता है बेटा, क्योंकि फ्रिक्शन बहुत ही ज्यादा कम है, तो फ्रिक्शन कम है तो इसका मतलब साइकिल को घुमाने के लिए एक और कंपोनेंट का होना जरूरी है। मैं आपको कुछ ऐसा समझा रहा हूं, देखिए ये मान लेते हैं मेरी साइकिल, ठीक है ना, ऐसे करके अगर आप देख पा रहे हो मतलब यूं करके एक आदमी बैठा हुआ है, ठीक है ना, साइकिल को घुमा रहा है। अब इस डायरेक्शन में आर होगा, सामने की डायरेक्शन, ठीक है ना, तो इस आर के टूटेंगे कंपोनेंट, एक इस डायरेक्शन में और एक ऊपर की डायरेक्शन। नीचे तो mg को बैलेंस कर रहा है ऊपर वाला, which is r cos theta, क्योंकि ये थीटा जो है ये वर्टिकल के साथ ऐसा कितने डिग्री ऐसा घूमेगा, बात समझ में आ रही है, ऐसा कितने डिग्री ऐसा घूमेगा बेटा। तो ये इस समय ये आपका आर साइन थीटा हो गया, क्योंकि ये थीटा है, ठीक है ना, ये थीटा है, ये भी बात सही है सर। आप और ध्यान से देखिएगा, आप और ध्यान से देखिएगा, इधर जो ये घुमाने की कोशिश करेगा वो कौन कर रहा है, आर साइन थीटा। तो r sine theta is going to be m v square बटा आर, और दूसरा आर कॉस थीटा बराबर आपका एम जी। अगर आप दोनों को डिवाइड करोगे तो कुछ नहीं आने वाला है। आर साइन थीटा डिवाइड करो आर कॉस थीटा से, बराबर हो जाएगा बेटा एम वी स्क्वायर बटा r into m g. M से एम कट गया, आर से आर कट गया, तो इसका मतलब टेन थीटा बराबर v square by r g. तो यहां पर भी हो जाएगा आपका, क्योंकि देखिए फ्रिक्शन लगभग नेग्लिजिबल है, तो वी स्क्वायर बराबर आर जी टेन थीटा। तो एक हिसाब से वही होगी जैसे गाड़ी घूम रही थी बट उस सरफेस पे फ्रिक्शन नहीं है। जहां पर इतना ज्यादा फ्रिक्शन नहीं है कि वो उस साइकिल को घुमा सके, तो इसलिए हमने एक और कंपोनेंट की हेल्प ली आर साइन थीटा की, जो कि इस गाड़ी को घुमाने में हमारी हेल्प कर दे रहा है। तो this is your bending of cyclist. अगर आपको साइकिलिस्ट को घुमाना है तो मैक्सिमम जो वेलोसिटी आपकी स्पीड है that is under root r g tan theta. I hope this is also clear to you. The last concept of the chapter is आपका सूडो फोर्स। क्या सूडो, यानी कि आपका जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है वो इनर्शियल है या नॉन इनर्शियल है, ये कॉन्सेप्ट काफी इंपॉर्टेंट है। So let us talk about that also, let us talk about that also. तो you will say sir, you will say sir frame of reference, आप किसके बारे में मेरे से बातचीत कर रहे होंगे? फ्रेम ऑफ रेफरेंस के बारे में, फ्रेम ऑफ रेफरेंस के बारे में। अभी फ्रेम ऑफ रेफरेंस जो है ना, वो या तो इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस होगा, या तो नॉन इनर्शियल होगा, या तो नॉन इनर्शियल होगा। एक वो बेटा जो न्यूटन्स के लॉस को वैलिड कर रहा है, मतलब ओबे कर रहा है, एक वो जो obeys Newton's laws of motion, Newton's laws of motion, obeys Newton's laws of motion, और एक वो जो न्यूटन्स के laws of motion को ओबे नहीं कर रहा है। अगर तो आप ध्यान से देखोगे ना बच्चे, अगर तो आप ध्यान से देखोगे तो यहां पर आपका non accelerated frame of reference होगा, यहां पर आपका non accelerated frame of reference होगा।
और यहां पर आपका जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है ना वही एक्सेलरेटेड होगा। So accelerated frame of reference, so you can say sir accelerated frame of reference. मेरी बात समझ में आ रही है? Accelerated frame of reference, is it clear बच्चे? Accelerated frame of reference. अब कॉन्सेप्ट समझिए बेटा, अब कॉन्सेप्ट समझिए। सर एक्सेलरेटेड का मतलब क्या है? अगर तो एक कोई भी फ्रेम है, वो ऊपर ए एक्सेलरेशन, मान लीजिए लिफ्ट है, नीचे यहां पर आपने एक ब्लॉक लगा रखा है। अगर आप बाहर से उसको देख रहे हैं ना बेटा, अगर आप बाहर से उसको देख रहे हैं तो आपको ऐसा लगेगा कि एफबीडी जैसे बनाते हैं, नीचे एमजी ऊपर आर, तो आप कहोगे सर सपोर्टिंग आर में से एमजी माइनस करो एमए हो जाएगा, तो आर बराबर एमए प्लस एमजी हो गया। अभी आप रेस्ट पे और उसको देख रहे हैं, बट यार इस समय पर अगर आप अंदर ही चले जाओगे ना, यहां पर अंदर बैठ जाओगे, अब आपके हिसाब से ये रेस्ट में है ये बॉडी, तो इस केस में बैलेंस हो गया, यानी आर एम जी के बराबर हो जाएगा सीधा सीधा, यानी आर सीधा सीधा एम जी के बराबर हो जाएगा। अब अगर आप ध्यान से देखोगे ना बच्चे, तो आपको लगेगा यार या तो वो न्यूटन का सेकंड लॉ वैलिड नहीं है या ये वैलिड नहीं है। तो जब हमने ये सारे कॉन्सेप्ट देखे, हमने कहा यार कोई फोर्स लग तो नहीं रहा है लेकिन एक्सपीरियंस हो रहा होगा। तो उस केस में हमें ये लगा कि यार जिस डायरेक्शन में बॉडी जा रही है ना एक्सेलरेट होके, उसके एक अपोजिट डायरेक्शन में एक और एक्सेलरेशन लग रहा होगा, यानी कि एम ए, एक और फोर्स लग रहा होगा M A, and this M A is pseudo force. इसको क्या बोलते हैं? सूडो फोर्स, यानी फॉल्स फोर्स। अब अगर आप देखोगे तो आपको यही से पता चल गया कि सर नीचे mg प्लस ma है, ऊपर आर है अपने रिस्पेक्ट में, तो ये कॉन्सेप्ट दोनों सही हो गए। तो pseudo force is the false force. जब कोई भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस एक्सेलरेटेड है बच्चा पार्टी, ऊपर एक्सेलरेशन जा रहा है नीचे कहीं पर भी, तो जहां पर भी वो एक्सेलरेटेड फ्रेम ऑफ रेफरेंस जाएगा उसी के अपोजिट डायरेक्शन में एक और फोर्स लगेगा उसके ऊपर, उसके मास और एक्सेलरेशन के प्रोडक्ट के बराबर, which is known as pseudo force, false force. लगता नहीं है, मतलब कोई लगा नहीं रहा है फोर्स, बट फिर भी वो बॉडी एक्सपीरियंस कर रही है, that is known as pseudo force, imaginary force, धोखे वाला फोर्स, फॉल्स। समझ में आ गया? इसी के साथ गाइस ये चैप्टर खत्म होता है। देखिए गाइस डिटेल्ड में इसको बहुत अच्छे से पढ़ा रखा है, यहीं पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, बट क्योंकि एग्जाम्स के लास्ट टाइम पे आप इसको रिवाइज कर सको अच्छे से। ऑलरेडी कल चैप्टर, कल परसों चैप्टर 3 आया था, कल चैप्टर 4 आया होगा, आज आपका चैप्टर 5 आ रहा है, अब कल आपका चैप्टर 6 आ रहा होगा, फिर चैप्टर 7 आएगा, फिर 8 आएगा, और हमारी ये सीरीज जो है कंप्लीट हो जाएगी। I hope this is going to help you. अगर आपको हेल्प कर रही है तो नीचे कमेंट में लिखा करो ये सारी बातें, राइट बच्चा पार्टी।
अब सीधा सीधा मिलते हैं आपसे आपके अगले लेक्चर यानी कि अपना वर्क एनर्जी वाले लेक्चर में। बट उससे पहले यार आपको ना VKARMY कोड को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना है, और अगर किसी ने अभी भी प्लस के बारे में नहीं पता जिसको, तो यार Unacademy पर इंडिया के टॉप एडुकेटर्स पढ़ाते हैं, प्लस Subscription है आपके लिए, रिवीजन बैचेस भी लॉन्च हो रखे हैं आपके लिए, सैंपल पेपर बैचेस भी है, नए टर्म के बैचेस भी है, और सबसे बड़ी बात यार आपका एक साल के Subscription के साथ चार महीने और फ्री है। आपको यहां से कोड VKARMY लगाना है, जैसे ही आप VKARMY कोड लगाते हैं आप टेन परसेंट ऑफ मिलेगा आपको। अगर आपको एक होम ट्यूशन वाली फीलिंग चाहिए भैया तो आप आइकॉनिक Subscription के लिए जा सकते हैं, यहां पर भी आपको कोड VKARMY लगाना रहता है और आपको मिलता है सीधा सीधा टेन परसेंट ऑफ। हर संडे आपके लिए एक कॉम्बैट होता है, ये कॉम्बैट दीजिए, एनरोल करिए अभी के अभी, आप VKARMY कोड लगा लीजिए, आपको उससे भी अगर फिर, फिर देखोगे तो फिर आपको Subscription पे फिफ्टीन परसेंट का ऑफ मिलेगा। हैशटैग VKARMY को, मतलब VKARMY को ज्यादा से ज्यादा फैलाना है, VKARMY को ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट करना है। मैं आपके विनोद सर आपसे मुलाकात कर रहे होंगे आपके अगले लेक्चर में। तब तक के लिए बच्चा party, all the very best, bye बच्चन, यस, गुड नाइट, जय हिंद।